स्वातंत्र्य समर की यशोगाथा आशुतोष भटनागर की यह पुस्तक हमें बताती है कि भारत में अंग्रेज़ों से पहले पुर्तगाली, फ्रेंच और डच व्यापार करने के लिए आए थे। अंग्रेज़ भी 19वीं सदी में व्यापार करने के इरादे से भारत में आए, लेकिन धीरे धीरे उन्होंने अपना प्रभुत्व भारत भूमि पर बढ़ा दिया। भारत के वीर जवानों ने किस तरह अंग्रेज़ों का, डचों का, फ्रेंचों का और पुर्तगालियों का मुकाबला किया, इस पुस्तक में उन सब बातों को विस्तार से बताया गया है। 19वीं शताब्दी में भारत में ईसाई मिशनरियों का प्रवेश हुआ और उन्होंने समाज में एक बड़े स्तर पर सोची समझी रणनीति के तहत धर्मांतरण का काम शुरू किया, मगर भारत के विभिन्न सामाजिक संगठनों ने उसका विरोध किया और बहुत हद तक मिशनरियों का धर्मांतरण रोकने में सफल रहे। इस किताब में बताया गया है कि अंग्रेज़ भारत में व्यापार करने के इरादे से आए थे, मगर उन्होंने धीरे धीरे यहाँ अपना प्रभाव स्थापित किया और भारत को अपना उपनिवेश बना लिया। भारत में राज कर, स्थापित करने के बाद अंग्रेज़ों ने यहाँ की जनता पर अपने कानून और अत्याचार शुरू कर दिए, जिनका विरोध यहाँ के लोगों ने सामाजिक स्तर पर किया। लेकिन अंग्रेज़ों के खिलाफ जो पहला सबसे बड़ा विद्रोह हुआ वो था अठारह सौ सत्तावन का गदर। इस किताब में उस गदर का भी विस्तार से उल्लेख किया गया है। हमारे वीर स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने भारत भूमि पर अपने प्राण न्यौछावर कर दिए और अंग्रेजी सरकार का जमकर मुकाबला किया। यह किताब हमें बताती है कि ब्रिटिश सरकार के खिलाफ कभी भी जन आक्रोश थमा नहीं, वो सुलगता रहा और देश में विभिन्न क्रांतिकारी संगठनों का उदय हुआ। 30 अप्रैल 1908 को जब अंग्रेजों ने खुदीराम बोस को फांसी की सजा सुनाई तो सारे देश में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ भयंकर आक्रोश पनपने लगा। क्रांतिकारियों के संगठनों ने अपने अपने तरीके से अंग्रेजी सरकार को जवाब देना शुरू किया और जमकर उसका विरोध किया। आशुतोष भटनागर ने इस किताब में भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के उन सेनानियों का वर्णन किया है जो मुख्य धारा से एकदम अलग है। समाज का बहुत बड़ा वर्ग उनके नाम को नहीं जानता।
आशुतोष भटनागर ने ऐसे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों को खोज खोज कर इस पुस्तक में सजोया है। यह पुस्तक हमें बताती है कि अंग्रेजी शासनकाल में प्रशासन, सेना, पुलिस और न्यायालय किस तरह भारतीय जनता का उत्पीड़न कर रहा था और भारतीय जनता अपने तरीके से क्रांतिकारी संगठनों के साथ मिलकर उसका जवाब दे रही थी। भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के पहले बड़े आंदोलन को समझने के लिए इस पुस्तक का अध्ययन बहुत महत्वपूर्ण है। यह पुस्तक बहुत अच्छी जानकारियों को अपने में समेटे हुए है। सुरुचि प्रकाशन से प्रकाशित इस पुस्तक को आपको एक बार अवश्य पढ़ना चाहिए।